दोस्तों इमेजिन करिए कि आप कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो और आपकी गाड़ी puncture होके बैठ जाए। सुबह सुबह आपने किसी काम के लिए गाड़ी निकाली और आपकी गाड़ी puncture होके बैठ जाए और आपको spare wheel लगाना भी ना आता हो तो कैसा लगेगा। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा डिस्गस्टिंग सी हो जाती है जब हमें spare wheel change करना नहीं आता, लेकिन अगर आता है तो हम अपने काम को कंटिन्यू रख सकते हैं। सो ये चीज़ ऐसी है कि कई बार लोग मानते हैं कि भाई मैं तो बड़ा आदमी हूँ, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, तो मैं spare wheel चेंज नहीं करूँगा, या फिर अच्छा नहीं लगता दूसरों के सामने spare wheel चेंज करना, ये तो दुकान वाले का काम है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप BMW, Mercedes, भी ऑडी ऐसी कोई हाई क्लास गाड़ी भी ऑन करते हैं, आप बड़े से बड़े व्यक्ति भी हैं ना, तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको आनी ही चाहिए अगर आप एक ड्राइविंग कर रहे हैं या ड्राइविंग सीखना चाहते हैं या आप एक गाड़ी ऑन करते हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि एक spare wheel को कैसे चेंज किया जा सकता है जब आपकी गाड़ी puncture हो या किसी भी सिचुएशन में अगर आपके पास टायर वगैरह बस्ट हो गया हो कुछ भी, तो आपको कम से कम ये spare wheel चेंज करना आना चाहिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और स्वागत है मेरे इस YouTube channel its Sumit Kumar में। सो दोस्तों मेरे पास है tata tiago और अभी मैं आपको इसका spare wheel चेंज करके बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक चीज़ आप थोड़ा सा जान लें कि अलग अलग गाड़ियों में अलग अलग सेगमेंट में जो spare wheel की पोजीशन है जहां पर वो आता है वो अलग अलग हो सकता है। आपने फोर्ड इको स्पोर्ट में देखा होगा, बोलेरो में देखा होगा, पीछे की तरफ गोल गोल सा लगा रहता है, कुछ गाड़ियों में नीचे की तरफ लगा रहता है। तो अपनी गाड़ी के हिसाब से आपको पता होना चाहिए कि आपका spare wheel कहाँ है। तो फिलहाल मेरी गाड़ी में जो मेरा spare wheel है मेरे बूट के अंदर की साइड है, आपको मैं दिखाता हूँ। थोड़ा सा बूट में सामान पड़ा है और थोड़ा मेशी सा हो रखा है, तो इसके लिए सॉरी, एंड इसको मैं थोड़ा सा बाहर रखता हूँ। और अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपका spare wheel लगा हुआ है पहले, लेकिन spare wheel से आपको एक आपकी गाड़ी में टूल किट दी हुई होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी गाड़ी में भी साइड में इस तरफ एक टूल किट दी है, हर गाड़ी में आती है आपको। सो ये टूल किट काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें आप अगर देखेंगे तो आपको 2-3 तरह के टूल देखने को मिल जाएंगे। सो मैं आपको अगर बारी बारी से एक्सप्लेन करूं तो ये वाला जो टूल है, ये वाला टूल काम आता है एक तो आपका आपके जैक को रोल अप रोल डाउन करने में, और दूसरा इसका काम है आपके टायर के जो लग नट्स हैं उन्हें ओपन करने में। और ये वाला जो आपका टूल है ये आपके जैक में लगेगा, अभी हम आगे देखेंगे कि ये जैक में किस तरीके से यूज़ होते हैं। और ये वाला जो टूल है ये आगे की तरफ आपकी गाड़ी को अगर आप टो करना चाहें तो वहाँ पर लगता है। सो इसका भी हमें काम नहीं है, तो इन्हें हम एक साइड रख देंगे, इस वाले टूल को और इस वाले पैकेट को पूरा। बाकी जब भी काम हो जाएगा तो हम इसे प्रॉपर वापस से अरेंज करके इसे अपनी जगह पे रखेंगे, क्योंकि ये बार बार काम आने वाली चीज़ है, ठीक है। सो इस चीज़ का ध्यान रखें। और ये वाला टूल मैंने अलग से लिया था तो इसकी भी अभी काम नहीं है।
इन्हें निकालने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर spare wheel है। सो जब भी आपकी गाड़ी puncture हो तो ये जो ट्रायंगल और इसका यूज़ क्या होता है, कई बार समझते हैं भाई ये पता नहीं ये क्या बला दे के रखी कंपनी वालों ने। तो इसका यूज़ ये होता है कि जब आप कभी हाईवे पे या रात के समय, स्पेशली रात के समय तो ये बहुत काम की चीज़ होती है। कभी आप अगर ऐसी सिचुएशन में फंस जाएं कि अकेले हैं और दूर से कोई भी गाड़ी आपको आकर के हिट कर सकती है, तो आगे या पीछे की तरफ आप इसे कुछ इस तरीके से प्लेस कर सकते हैं। ये आराम से वहाँ पर खड़ा हो जाता है। इसमें स्टैंड भी दिया होता है, ये देखिए ये आराम से खड़ा हो जाता है। और ये ट्रायंगल देख के दूर से आपका जो भी वाहन वाला है जो आ रहा है आपकी गाड़ी साइड में खड़ी करके समझ जाएगा कि यहाँ पे कोई गाड़ी है। ये ट्रायंगल एक हैजार्ड लाइट का निशान है। सो यहाँ पर आप थोड़ा सा इस चीज़ को ध्यान में रखें। बाकी अभी आप देख सकते हैं नॉर्मल में एक खुली सी जगह पे बना रहा हूँ, सॉलिड सी जगह है नीचे की तरफ, तो यहाँ पर इसकी आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैंने आपको इसका यूज़ बता दिया। और दूसरी चीज़, यहाँ पर जब भी आप अपना spare wheel कभी इमरजेंसी में चेंज करें, और स्पेशली दिन के समय भी ठीक है, लेकिन रात के समय आपको अपने हैजार्ड लैंप ज़रूर से ऑन करके रखने हैं ताकि पता चल सके कि यहाँ पर कोई गाड़ी खड़ी हुई है। अगली जो हमारी मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है उसके लिए, तो सबसे ये वाली पैडिंग को मैं एक साइड ही निकाल के रख देता हूँ अभी। और इस तरीके का कुछ हमारा spare wheel है और इस पे ऊपर आप देख सकते हैं स्टिकर लगा हुआ है अलग ही, क्योंकि इसकी लिमिट है 80 किलोमीटर पर आवर की। जब आपका spare wheel लगा हो तब आप 80 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा नहीं चला सकते। और अगर आप इसका साइज़ देखेंगे तो 155/80 R13 करके इसका साइज़ है और R14 inch के नॉर्मल व्हील है, मतलब ये एक इंच छोटा आता है। तो अब ये क्यों आता है इसके बारे में हम एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। कई लोग सोचते हैं कि ये कंपनी की कॉस्ट कटिंग है, कई लोग सोचते हैं सेफ्टी फीचर है, ये क्या है एक्चुअल में, इसका एक एनालिसिस वीडियो मैं बनाने वाला हूँ। सो इसी बात पे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बाकी इसे ओपन करते हैं। नट से आपका spare wheel लगा हुआ होता है ताकि जो अपनी जगह छोड़ के इधर उधर भगे ना, ये आवाज़ ना करे। तो इसे थोड़ा सा खोलने में समय लग रहा है, इसे प्रॉपरली आपको खोल लेना है। और इसे खोलने के बाद आपका जो spare wheel है आप इसे इजीली बाहर निकाल सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैंने अपने टायर को बाहर निकाल दिया। अब फ़िलहाल मेरे को अभी इसकी ज़रा सी भी ज़रूरत नहीं पड़ी है क्योंकि गाड़ी उतनी puncture हुई नहीं है। लेकिन आप देख सकते हैं अभी इसके कांटे हैं जो वो भी आराम से एकदम नया रखा है, फ्रेश। तो इसे साइड में रखते हैं। और जो अगली हमारी इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है, नीचे की तरफ आप देखेंगे तो ये जैक,
और कुछ ऊपर नीचे करने की लाइन होगी।
सो अगली इम्पोर्टेंट चीज़ spare wheel के नीचे जो रखा हुआ था वो था ये जैक। और ये जैक इस पूरे प्रोसेस में इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, आप सोच ही सकते हैं। पूरी गाड़ी का भार ये संभालेगा जब टायर गाड़ी का निकला हुआ रहेगा। सो दोस्तों, spare wheel को खोलने के लिए हमारे पास जो जो सामान होना चाहिए वो सारा सामान अवेलेबल है। सबसे पहले तो आपके पास spare wheel है और ये कुछ टूल्स हैं ये अवेलेबल है, जैक हैं ये भी अवेलेबल है, और हमारा ये Puncture Tyre, जिसे कि हम puncture समझ रहे हैं, एक्चुअल में ये puncture नहीं है, जब puncture होगा तो अलग ही दिखेगा। अब ज़रूरी नहीं है कि स्पेयर टायर को चेंज करने के लिए आपको Puncture Tyre ही दिखाऊं। बाकी इसमें आपको जितनी भी चीज़ों की आवश्यकता रहेगी वो आपकी गाड़ी के अंदर ही आपको ऑलरेडी अवेलेबल मिल जाएगी और कुछ भी एक्स्ट्रा ख़रीदने की आवश्यकता नहीं है। जैक चढ़ाने से पहले आपको करना क्या है कि आपको अपने लग नट्स को खोलना है। ये जो आपको गाड़ी के टायर में जो नट्स देखने को मिलते हैं ना, इन्हें लग नट बोला जाता है और इन्हें आपको ओपन करना है सबसे पहले, उसके बाद आप जैक चढ़ाएंगे। कई लोग क्या करते हैं, पहले जैक चढ़ा देते, गाड़ी को उठा देंगे और उसके बाद फिर नट ढीले करेंगे और नट ढीले होते नहीं है, टायर घूमने लगता है। सो इन नट्स को ढीले करना है और इन्हें अल्टरनेट वाइज खोलना है हमेशा, कि आपने ये वाला नट खोला तो इसके अल्टरनेट में जो नट है वहाँ पे खोलेंगे उसे, फिर इस वाले नट को खोलेंगे और फिर इस वाले नट को, ठीक है। तो इस तरीके से आप इन्हें थोड़ा थोड़ा ढीला कर लें, पूरी तरीके से खोलना नहीं है अभी। और एक चीज़ और आपको ध्यान में रखना है कि आपका जो सरफेस है जहाँ पर गाड़ी खड़ी हो वो थोड़ी सी सॉलिड हो, मतलब कि अगर मिट्टी भी होगी तो कोई बात नहीं, रोड के साइड में अमूमन जो मिट्टी होती है ना सॉलिड होती है, वहाँ पर गाड़ी धंसनी नहीं चाहिए कुल मिला के। और उसके बाद आपको अपना जैक यहाँ पर लगाना है। अब जैक लगाने के लिए अगर आप थोड़ा सा कैमरे को नीचे लेके जा, सो गाड़ी में जैक लगाने के लिए आप देख सकते हैं टायर के साइड में आपके चेचिस में आपको हमेशा जैक लगाना है और इस तरीके का आपको देखने का मिलेगा निशान, यहाँ पर जैक का ये वाला पोर्शन जो है वो जाके फिट हो जाएगा। सो ये एक प्रॉपर जगह है जैक लगाने के लिए। कई लोग सस्पेंशन में लगा देंगे, कहीं कुछ लगा देंगे। सो इधर उधर जैक लगाएंगे तो गाड़ी मिसलीड भी हो सकती है, गिर भी सकती है। सो आप इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखें। सारी चीज़ें फास्ट फॉरवर्ड करके दिखानी पड़ेगी। सो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी जो जैक अपनी प्रॉपर पोजीशन पे फिट हो गया है और अब उसके बाद आपके पास जो टूल्स हैं उनका यूज़ करेंगे हम। तो एक मिनट फटना, अब इधर दिखा दे। तो इस तरीके का आपके पास एक टूल होगा, उसे जैक के इस वाले पोर्शन में लगाना है और ये जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एक तीखा सा, वहाँ पर आपका ये वाला जो टूल है जिससे आपने अभी नट ढीले करे थे वो यहाँ पर लगेगा और कुछ कुछ आपको क्लॉकवाइज जैक को इस तरह घुमाना है। सो इस तरीके से जब आप अपने इसको घुमाएंगे तो आपका जो टायर है ऊपर की तरफ उठने लगेगा।
और ये इजीली घूम जाता है, इसमें कोई ख़ास ज़्यादा ताकत लगाने की आवश्यकता नहीं होती है। जैसा कि आप देख सकते हैं अभी टायर के नीचे अच्छा खासा एक गैप क्रिएट हो गया है ताकि ये टायर बाहर की तरफ निकल सके। और एक चीज़ और आप ध्यान रखें, अंदर से आपका हैंड ब्रेक प्रॉपरली इंगेज्ड होना चाहिए इस चीज़ में, ठीक है। तो अब हम इन नट्स को ढीला कर लेते हैं पूरी तरीके से, मतलब कि खोल ही लेते हैं, ढीले तो हमने पहले ही कर लिए थे। सो अब मैंने सारे नट्स को ढीले कर लिया है और ये टायर देख सकते हैं आप बाहर की तरफ इजीली निकल गया है। और आप जो हैं अपने सारे नट को अच्छे से संभाल करके रखें जहाँ भी आपको जगह मिले, क्योंकि इनमें से अगर एक भी गुम हुआ तो इमरजेंसी में बहुत मुश्किल से मिलेगा और काफ़ी ज़्यादा काम की चीज़ है। सो गाड़ी का टायर खुलने के बाद कुछ इस तरीके का नज़ारा आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर धूल वगैरह लगी हो, इसे थोड़ा सा साफ़ कर लें और उसके बाद हम नया आपको टायर लगा के दिखाते हैं। अब हम इस टायर को इसमें लगाते हैं और आपको बताता हूँ। तो आपको ये जो चार इसमें देखने को मिल रहे हैं होल, उन्हें अंदर वाले जो नट्स हैं उनसे मैच करना है। थोड़ा सा आपको ऊपर उठाना पड़ेगा उसके लिए टायर को, ठीक है। देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से ये मैच हो गए हैं होल। और उसके बाद आपको सिंपली अपने नट्स को ज़्यादा टाइट तो नहीं लगाना है। और ये जो कुछ इस तरीके का जो रहता है इनका स्ट्रक्चर, इसे अंदर की तरफ रखना है और ये वाला पोर्शन आपका बाहर की तरफ आएगा। तो इन्हें इजीली आप जितना कस सकते हैं अपने हाथों से, उन्हें पहले लगाना है। और अल्टरनेट वे में थोड़ा सा लगाएंगे तो आपका जो टायर है वो स्टेबल रहेगा और इक्वली फिट होगा। अब इन सबको अपने हिसाब से कसने के बाद आपको अपने इस वाले टूल से कसना है और ये अब क्लॉकवाइज कसे जाएंगे। और इन्हें कसने में आपको ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है। कुछ लोग एकदम चढ़ चढ़ के इनको कसते हैं, उतना ज़्यादा नहीं कसना है। अब अपने हाथ से जितना कस सकते हैं उतना इन्हें कस दें और अल्टरनेट वे में कसे, जैसे ये वाला कस दिया, फिर ये वाला, फिर ये वाला, फिर ये वाला, ठीक है। तो मैं इन्हें टाइट कर लेता हूँ। इन्हें कसने के बाद आपको अपने जैक को वापस से नीचे उतार लेना है।
तो यहाँ पर एक पोपट हो गया है कि हमारे <laughs> spare wheel में हवा ही कम है। सो एक चीज़ और, अपने spare wheel में हमेशा हवा जो है चेक करके रखें। बाकी हम अभी इसे निकाल के वीडियो बनाने के बाद अपना नॉर्मल टायर वापस से लगा लेंगे, तो इतनी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वो सब आप लोग को केवल दिखाने के लिए कि कैसे spare wheel को चेंज किया जाता है। सो इसे जब ये आपका टायर ग्राउंड पे टच कर जाए तो एक बार और इसे अच्छे तरीके से आप अपने हाथों से टाइट कर लें जितनी ताकत आप में है, ठीक है। ओ मैं खोल रहा हूँ अल्टरनेट वे में,
अरे कर लो वापस, इतना मत कर नॉर्मल।
हाँ मतलब जितना इसे टाइट कर सकते हैं उन्हें इस तरीके से आप अपने टायर को वापस से लगा दें और अपने जैक वगैरह को अपने पोजीशन पे रख दें। और जब भी आपकी गाड़ी puncture हो आप इस तरीके से अपने टायर को चेंज कर सकते हैं। बाकी उम्मीद है आपको वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। यदि हेल्पफुल लगा है और भाई इतनी मेहनत करी है, थोड़ा बहुत भी तरस आया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। मिलेंगे अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।